दोस्तों स्वागत आपका रास्तान में बीजीपी की सरकार आई पर्चन बहुमत के बाद मुख्य मंत्री बने बजनलाल और वित मंत्री बनी दिया कुमारी दिया कुमारी ने कल बजट चुपेश के इस बजट में खुब सारी बाते ली थी लेकिन बहुत नीरा सा जनक परतिग्रा दी और सोगेलोट क्या कहते हैं रास्तान के वित मंत्री मोहदय द्वारा पेस किये गए लेखनदान में प्रदेश के विजन की बज़ाए पूरूरती सरकार पर आरोप ही दिखाई देते हैं पहले कि सरकार पर सिर्फ आरोप और आरोप और आरोप लगाए और पर्दान मंत्री मोहदय जी की तारीफों के पुल इस बज़ट में बाढ़े गए हैं विजन की बजाए पूरूरती सरकार पर आरोप दिखाई दिए वित मंत्री ने कहा कि राश्तान सरकार पर कर्ज्ट दो लाग करोड रुपे बढ़ गया मैं उनके जानकारी में लाना च आता हूं क्या कहते हैं कि 12 सरकार पर यूपीय सरकार के समय दो जार चौदा तक 55 लाग करोड का कर्ज था ठीक अब 2023 तक 106 लाग करोड रुपे से बढ़कर 161 लाग करोड रुपे हो गया रास्तान सरकार के सभी फाइनेंसियल इंडिकेटर भारत सरकार से बैतर है रास्तान की स्टेट जीडीपी दोज़ार अठारा में करीब नो लाग करोड रुपे थी जो दोज़ार तेविस में पंदरा लाग करोड रुपे हो गई है बहुत अच्छी बड़ोत्री है यह रास्तान आरते विकास दर में उत्तर भारत में नंबर बन है और पूरे भारत में बात करें पहले आंदर पर दें साथा उसके बाद राजस्तान आता है ठीक है नमबर टूपर रास्तान आता है जी डीपी में आज की लेका नुदान से रास्तान की बाज़पा सरकार ने मोधी की गारंटी की हवा निकाल दी है क्योंकि मोधी जी ने चुना में रास्तान में पेट्रोल डिजल की कीमते गुजरात और यूपी जैसे पड़ोसी उंग्रेस के केमपेंज से चुराया है तो यह बात है असो गयलोत कहते हैं उसके बाद किसान विरोती सोच को परदेशित करते विए बाच्पा सरकार ने हमारी सरकार द्वारा सुरू किये परतक कर्ष्री बजट को समाप्त कर दिया है जबकि वरतमान बीचीपी सरकार के मा लेखनदान में सीतापुरा से अमबाबुडी मेट्रो की डीपीर की गोशना करना बताता है कि दस वर्स पहले भी हमारी सरकार का विजन सही था अगर पुरूरती बीजेपी सरकार ने इसका काम बंद नहीं किया होता तो कम लागत में मेट्रो तयार हो चुकी होती कि इस स्टेटमेंट इस टीपनी पर आप क्या कहना चाहेंगे और आप बजट में आपको क्या मिला जरू बताए कमेंट बॉक्स में चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा